तो आज में लेके आगे हैं फिर से गर्माकरम Tech News और आज की Tech News काफी गर्माकरम होने वाली है तो अगर चैनल परना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और बैल एकन को प्रेस कर लेजिए ताके हमारे वीडियो का हरे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा और वीडिय वाला सेंसर देखने को मिल सकता है और बहुत लोग बोल्ड रहे हैं कि इसमें क्रिन 985 जो चिपसट है 990 के बाद जो एक बैटर चिपसट क्रिन ने लौंच किया था 985 वो इसमें देखा जा सकता है मतलब कंपनी क्रिन 985 जो प्रोसेसर है वो इस फोन में दे सकती है तो 15 अ अच्छा है प्रोड़क्ट और कलर्फुल भी है और आपको इसमें नीचे लाइटिंग वाला जैसा गेमिंग लैप्सम की कीबोर्ड है उसमें आपको लाइटिंग सिस्टम देखने को मिलता है उसी टाप कीबोर्ड होने वाला है और बता जा रहा है कि इसे जलदी इंडिय किया जाएगा तो आप इसके बार हम क्या सुचते हैं हमें कमण करके बता सकते हैं तो गाइस तीसरे कबर के बात करते हैं तीसरे कबर रियल्मी X60 की तरफ से है चाइना के CMO ने अपने वीवो के ओफिशल एकाउंट से ट्वीट करते हुए रियल्मी X60 की कुछ रेंडर्स जैसा कि आप नोग देख पहा रहे होंगे पीछे में आपको ओल्रियो कैमरा का सेट LIVE मिले प्रेंड में पांचहूल कैमरा का सेटमि देखने को मिल सकता है और बतायारहा है यह नहीं पोटो में जो चाइनीज वड मेरिका उप इंग्लीश उनकमें करे선 सब्सक्राइग तो और इसमें आपको LPDDR 4X का सपोर्ट देखने को मिलेगा और UFS 2.1 और 5G में लॉंच करने वाली है बैटरी के बात के दिसे में आपको 4500 में बैटरी दी जाएगा और 30W का फास्ट चार्ट देखने को मिलेगा और कमपनी 2 वेरियंट में लॉंच करने वाली है और 8GB और 8GB 256GB और 8GB वेरियंट की जो प्राइज रखी गई है वो 2699 यान यान की 28,000 के करीब रखी गई है और 256 वाले जो वेरियंट है उसकी प्राइज 32,000 के करीब रखी गई है तो जैसे यह स्मार्ट फून लॉंच होगा और इसकी कुछ और डीटेल से निलीगी मैं आपको बता दोगा तो फाइनली उपो एस 2 की लॉंच डेट रिलीज कर दी गई है और बता जा रहा है कि यह 13 अप्रिल को लॉंच होने वाला है और स्मार्ट फून की कुछ पिच्चर भी सामने आ चुकी है जैसा कि आप लोग डिस्प्ले में देख पा रहे होंगे और इसे तेरा अप्रिल को लॉंच करने वाली है कमपनी तो आप इसके बारे हम क्या सुचते हैं हमें कमेंड कर बता सकते हैं वे भारत तो लाइस पांचवकर की बात करें तो पांचवकर आइफून की तरफ से आइफून अपना आइफून SE2 को इंडिया में 31 मार्ट को लॉंच करने वाली थी बाट कोरना वायरस के चलते हैं इसकी लॉंच पोस्टोंड हो गई और कमपनी ने फाइनली इसकी लॉंच डेट र चाहता हूं पांच इंच का डिस्प्ले होने वाला है और प्रोचेजर में आपको एपल का A13 Bionic चीपसेट देखने को मिलेगा सिंगल रियर कैमरा होने वाला है फ्रेंट में आपको कोई नौच उच देखने को नहीं मिलेगा टाच आइडी का सपोर्ट दिया गया है वायर जैसे कि आप लोग डिस्प्ले में देख पा रहे होंगे सिंगल कोर पर इसको 985 को स्कूर दिया गया है और मल्टी कोर पर 3220 के स्कूर दिया गया है और बताया कि इसमें स्नापड़न का A65 बाला चिपसेट देखने को मिल सकता है जो कि 5G लेबल का है और जैसा कि आप लोग को पता है कि स्नापड़न का A65 बाला चिपसेट इंडिया में सिर्फ दो ही फोन में देखा गया था स्नापड़न का IQ 3 और Realme का स्मार्टफोन है उसमें बट अभी स्नापड़न अपना जो नोट 20 प्लस स्मार्टफोन है उसमें स्नापड़न का A65 बाला प्रोसेटर देख सकती है ऐसा लिक्स आ रही है तो इसके बारे में और जादा डिटेल निकलेगी तो मैं आपको बता कर दूंगा...